हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे काफी इंपॉर्टेंट चीज को लेके, क्योंकि अभी रिसेंटली 4000 प्लस वैकेंसीज जो हैं वो रेफर कर दी गई हैं एसएसबी को होम डिपार्टमेंट के द्वारा, जिसमें आपके जो J&K Police Constable है उसके रिक्रूटमेंट को लेके जो है एक्सपेक्टेड सिलेबस क्या हो सकता है, क्राइटेरिया क्या है, Age Criteria में क्या चेंजेस हो सकते हैं, एज रिलैक्सेशन क्या हो सकती है, तो सब पे बात करेंगे। जो लोग इस चैनल पे नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए ये चैनल बहुत जरूरी होने वाला है पिछले अब अगले कुछ महीनों के लिए। अगर आप लोगों ने कभी भी तैयारी नहीं करी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि इसके लिए तैयारी करते हैं, एक स्पेशल बेल्ट है जम्मू कश्मीर की जो इसी के लिए ही तैयारी करती है, तो आपको बता दें कि हम लोगों को यहाँ पे आप लोगों की वजह से ही वापस से हम लोग इसकी तैयारी करवाएंगे। JKPSI के लिए आप लोगों से बहुत सारे बच्चे जो थे, जो पिछला रिजल्ट आया है उसमें सबसे ज्यादा सिलेक्शन हमारे साथ जो बच्चे जुड़े थे उनकी हुई है, और वही चीज रिपीट करने की कोशिश करेंगे हम लोग Constable के बारे में। अगर आप लोग इसका Complete Course लेना चाहते हैं तो आप लोग Triple s app को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में जाके, वहां पे आप लोगों को सारी चीजें जो करवाई जाएंगी। सबसे पहले तो जो वीडियो लेक्चर्स होंगे वो सारे के सारे नए अपडेटेड वे में होंगे, जो सिर्फ और सिर्फ Constable को ध्यान में रख के बनाए जाएंगे, क्योंकि अभी तक जो हम तैयारी करवाते हैं हम लोग ये दिमाग में रखते हैं कि जो बच्चे ग्रेजुएट हैं उनको किस तरीके से तैयारी करवानी है, और लेकिन अब हम लोग जो करवाएंगे वो बेसिक बिल्कुल जीरो लेवल से हम लोग तैयारी शुरू करवाएंगे कि किसी बच्चे को हो सकता है काफी टाइम हो चुका हो तैयारी छोड़े हुए, तो पहला जो ध्यान हम लोग चीज का रखेंगे वो ये होगा। इसके अलावा जो दूसरी चीज होगी वो ये है कि Jkssb का जो लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न चल रहा है, जो, जो क्वेश्चन Jkssb पूछ सकता है उसको ध्यान में रख के अब चीजें फ्रेम करी जाएंगी, और पढ़ाने के बाद आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी इसी में मिल जाएगी, पीडीएफ नोट्स सब चीजें यहाँ पे आपको मिलेगी। और जो स्टार्टिंग के 100 बच्चे होंगे उन लोगों को ये डिस्काउंट 50% ऑफ पे जो है प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। क्लासेस मार्च में शुरू होंगी, लेकिन थोड़ा सा डिटेल बात करते हैं अब हम लोग इसके सिलेबस को लेके। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार बता देता हूं, कल जो ये आप लोग देख सकते हैं ये रेफर कर दी गई है Jkssb को, सर्विस सिलेक्शन बोर्ड को 4022 Vacancies फॉरवर्ड करी गई हैं। इसका कंप्लीट बाइफर्केशन भी आप लोग देख सकते हैं। और जो विमेन को लेके वो जो 15% रिजर्वेशन की बात करी गई थी, इसको हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में रखा गया है। यानी कि होगा क्या, मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए अगर 100 Vacancies है जिसमें कि 15 Vacancies वुमेन को अलॉट करी गई हैं। हॉरिजॉन्टल का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए कोई विमेन एससी से हैं, एसटी से हैं, या फिर किसी भी कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं, तो मान लीजिए 3 यहाँ से थी, 2 यहाँ से थी, 4 यहाँ से थी, टोटल आपकी जो है यहाँ पे जो अलग बाइफर्केशन होती है, अगर कोई विमेन कैंडिडेट क्वालिफाई करता है तो ये Vacancies आपकी इस कोटे से निकल जाएगी। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का ये मतलब होता है। और अगर मान लीजिए नहीं कंप्लीट होती तो ये ओपन मेरिट से डिडक्ट हो जाएगी। तो टोटल जो है रिजर्वेशन इस तरीके से रखा गया है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन रखा गया है। Vacancies काफी ज्यादा हैं और बहुत ही बड़ी रिक्रूटमेंट, इनफैक्ट क्लास 4 के बाद ये सबसे बड़ी रिक्रूटमेंट होने वाली है।
जो कि 4000 Vacancies को फिल करेगी। अब इसके सिलेबस को लेके बहुत सारे बच्चों को डाउट है कि क्या पढ़ना है, किस लेवल का पढ़ना है, किस तरीके से कितना पढ़ना है जो हम लोग यहाँ पे कर पाए। तो देखो, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूं। सबसे पहली चीज आपको बता दूं, टोटल जो अभी तक पैटर्न चलता आ रहा है 100 क्वेश्चंस थे ये 2016 में, अगर मैं गलत नहीं हूं तो लास्ट टाइम रिक्रूटमेंट कंडक्ट करवाई गई थी। टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे, 2 घंटे का टाइम होगा, 100 मार्क्स का पेपर होगा और कंपोनेंट क्या होंगे अब इस पे बात करते हैं। देखो, सबसे पहली चीज आती है आपकी जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस। अब यहां पे लिख तो यहां पे इतना सा दिया जाएगा, पेपर में भी आप लोग मान के चलिए जीके और जीए ही लिखा जाएगा। अब इसमें क्या पढ़ना है सबसे बड़ा सवाल यह आता है, और क्या की जगह कितना पढ़ना है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। जिसमें मैं आपको बता देता हूं, अगर मैं इसको फर्दर बाइफरकेट करूं तो हिस्ट्री आप लोगों को पढ़नी है, आप लोगों को बेसिक जो छोटी सी ज्योग्राफी में चीजें पढ़नी है। अब इसमें भी क्या है, पूरी नहीं पढ़नी है, आपको कुछ कंपोनेंट्स पढ़ने हैं, मैं आपको वो भी डिटेल में बताऊंगा। आपको बेसिक पॉलिटी का एक नॉलेज होनी चाहिए, आप लोगों को साइंस के बेसिक लेवल पता होने चाहिए। इसके अलावा आपको जो मिसलेनियस जीके होती है, डे टू डे लाइफ वाली जीके, जिसमें आपका कौन सी टूर्नामेंट हुई, किसने जीती, जिसमें आपके करंट अफेयर्स भी आ जाते हैं और कौन से लेवल के कहां तक के पढ़ने हैं, ये आपको कंपोनेंट, कुछ कंपोनेंट्स ऐसे हैं जिसका आपको ध्यान रखना होगा। अब हिस्ट्री में भी बात करूं तो जैसे जो बहुत मेजर इवेंट्स होते हैं, जैसे आपका क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था, कब हुआ था आपको बस इतना याद रखना है, किसने शुरू किया था आपको बस इतना याद रखना है। हम लोग आमतौर पे जब क्लासेस करवाते हैं, सत्याग्रह किसने पहला किया, दूसरा, तीसरा, बहुत डेप्थ में पढ़ाते हैं, लेकिन इसके लिए हमें सिलेक्टेड अप्रोच पे काम करना है, जिसको हम लोग स्मार्ट वर्क कहते हैं, जिससे हम लोगों का जो स्कोर है वो ज्यादा से ज्यादा इंप्रूव हो सके। तो उसको ध्यान में रखते हुए आपकी क्लासेस जो है वो, अब आपको ये बता दूं कि अभी हम लोग टीम के साथ जब डिस्कस कर रहे थे तो हम लोगों ने ये डिसाइड करा है कि जीके का जो सारा कंपोनेंट होगा वो आप लोगों को मैं खुद करवाऊंगा, और एक्सपेक्टेड जो वेटेज रहती है 70% आप लोग मान लीजिए इस पेपर में आपकी इसी सेक्शन की वेटेज रहती है पुराने इन दोनों सेक्शंस के कंपैरिजन में। तो ये 70% की जिम्मेदारी मैं आप लोगों की उठा रहा हूं यहाँ पे कि मैं इसको आपको पूरा करवाऊंगा और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो Jkssb लेटेस्ट पूछ रहा है उसकी तैयारी मैं आपको करवा दूंगा। दूसरा कंपोनेंट अगर बात करें एलिमिनेटरी मैथमेटिक्स की, देखो यहाँ पे ये जो कंपोनेंट लिखा हुआ है इसमें क्या चीजें आती हैं। अगर मैं पुराने पेपर्स की बात करूं तो उसमें बहुत बेसिक क्वेश्चंस थे, लेकिन कई बच्चों को उसमें भी प्रॉब्लम होती है, तो ये हम लोग भी वापस कोशिश करेंगे कि बिल्कुल बेसिक से करवाया जाए। आमतौर पे हम लोगों को पता रहता है कि हमारी टारगेट ऑडियंस जो है वो ग्रेजुएट्स हैं, वो इस चीज को समझ लेंगे, कैप्चर कर लेंगे, उसको जो है प्रैक्टिस कर लेंगे। लेकिन इस बार हमें पता है कि जो क्लासेस में बच्चा जुड़ रहा है वो बिल्कुल स्क्रैच से हम लोग मान के चल रहे हैं कि वो तैयारी कर रहा है। हो सकता है बहुत सारे बच्चे पहली बार तैयारी कर रहे हो और 4000 Vacancies को ध्यान में रख के अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों को बता दूं बहुत सारी इंस्टीट्यूट्स में आप लोगों को बोला जाएगा कि 15 से 20 हजार रुपए फीस है, और उसमें आप लोगों को एनरोल करने के लिए आएगा, बहुत अलग अलग ऑफर्स आएंगे जिसमें आपको बोला जाएगा कि अगर आप डोडा पुंछ रजौरी से हो जम्मू में आ जाओ, कठुआ से हो जम्मू में आ जाओ, वहां पे रहने के लिए पाँच हज़ार का रूम आपको तीन हज़ार में दिलवा देंगे। उसके बाद आप लोगों को खाने के लिए भी तीन हज़ार का टिफिन दो हज़ार में करवा देंगे, तीन महीने कोचिंग चलेगी और उसके बाद आप लोगों का जो टोटल बिल बन जाएगा वो पचास से साठ हज़ार बन जाएगा। और उसके बाद बच्चा जो होगा घर जाएगा, बैठेगा, किताबें खोलेगा, उसको समझ नहीं आएगा। इस चीज को अवॉइड करने के लिए हम लोगों ने प्लेटफॉर्म को बनाया था और आज आप लोगों की मेहनत की वजह से, आप लोगों के इतने प्यार की वजह से चार हजार से ज्यादा सिलेक्शन हम लोगों ने पिछले पांच साल में करवाई हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं चीज बोलूं, अभी भी हम लोगों को इस पर्टिकुलर रिक्रूटमेंट को लेके बहुत सारी जगहों से बच्चे ये कहने कि आप लोग ऑफलाइन क्लासेस शुरू करवाओ, तो मैं ये बता दूं कि हम लोग ऑफलाइन नहीं करवाएंगे। हम लोग जो ऑफलाइन का कंटेंट है उससे थाउजेंड टाइम्स बेटर कोशिश करते हैं कि ऑनलाइन में आपको प्रोवाइड करवा दें, नोट्स दे दें, ताकि आप उसको बार बार देख लो। अब होगा क्या, मैथ एक बार बेसिक से पढ़ा दिया जाएगा, आप लोग उसको कभी भी वापस से पढ़ सकते हो। तीसरा जो कंपोनेंट है वो है आपका एनालिटिकल एप्टीट्यूड एंड एबिलिटी, जिसमें आपका रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाएंगे। लेवल बेसिक रहता है, लेकिन इसमें मैं गारंटी ये ले सकता हूं कि आप लोगों को जो चीज रिक्वायर्ड है उसको करवा दिया जाएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। अब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है जिसमें आपको मिनिमम हाइट मैच करनी पड़ती है। ये तो पुराने वाले स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, इसमें थोड़ा सा आप जो है फिजिकल होता है, भागना होता है, वो सब चीजें अलग से आएंगी। Age Criteria अभी तक अठारह से अट्ठाईस साल जो है वो आमतौर पे इस पोस्ट के लिए देखा जाता है, लेकिन एज रिलैक्सेशन एक्सपेक्टेड है यहाँ पे हो सकती है क्योंकि बहुत टाइम के बाद ये रिक्रूटमेंट आई है जिसमें चार हजार प्लस वैकेंसीज हैं। अब मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूंगा एक बार क्वेश्चंस का लेवल कैसा रहता है। अब ये जो पेपर है ये है आपके बॉर्डर बटालियन का, जो कि कहीं ना कहीं मिलती जुलती पोस्ट थी। क्या लेवल था, किस तरीके से, जैसे मैंने आपको बताया कि जो हिस्ट्री के कंपोनेंट्स हैं आपको बस ये याद रखने हैं कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स की डेट। ये मैं आपको पूरा सीक्वेंस वाइज पढ़ा दूंगा, कितने वेदास होते हैं, वंदे मातरम किसने लिखा था, गवर्नर कौन थे, तो ये सारी चीजें आप लोगों को करवा दी जाएंगी ताकि अगर इस लेवल का पेपर भी आता है तो आप इसमें बहुत अच्छा करके आएंगे। तो इतना मैं आप लोगों के लिए कर सकता हूं। तैयारी के लिए आप लोगों को अगर मैं बता दूं तो ये बेसिक लेवल का होगा सारा पेपर, लेकिन हमारे साथ जो बच्चे जुड़े हैं उनको किस तरीके से कौन सी गाइडेंस चाहिए वो मैं आपको दे सकता हूं। आपको बस अभी के लिए ये है कि अब अगर कुछ बच्चे वेट करेंगे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी शुरू करते हैं, तो देखो वैकेंसी ज्यादा है, बच्चे भी इसके लिए इंटरेस्टेड ज्यादा होंगे। आप लोगों को यूट्यूब पे भी मैं क्लासेस जो है वो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है यहाँ पे करवाऊंगा, कुछ बेसिक कंपोनेंट्स एक बार सिलेबस आने के बाद यहाँ पे कराऊंगा। लेकिन जो बच्चे मैसेजेस कर रहे हैं बार बार कि सर क्लासेस शुरू करवाओ, उनके लिए हम लोग मार्च से शुरू करवा देंगे। मैं थोड़ा सा बिजी हूँ फरवरी एंडिंग में ही, नहीं तो हम इसको शुरू करवा देते, बट मैं मार्च में इसकी क्लासेस करवाऊंगा। और इतना मैं आपको अश्योरेंस दे सकता हूं कि जो आपका मेजर सेवेंटी परसेंट का इस पूरे सिलेबस का पार्ट होगा वो मेरे एंड से मैं खुद इसको पूरा करवाऊंगा, ध्यान में रखते हुए कि Jkssb क्या पूछ रहा है और लेवल किस तक का पूछा जा सकता है। और आपको जो अभी तक Jkssb का लेवल आ रहा है उससे एक लेवल ऊपर लेके जाएंगे। अगर Jkssb लेवल ऊपर भी करता है तो आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। पहले टारगेट ये रहेगा कि हम लोग जो मेजर कंपोनेंट्स आते ही आते हैं Jkssb के एग्जाम्स में, फिर वो हिस्ट्री हो या फिर आपके बाकी चीजें, वो कवर करवा दूंगा। और हाँ, इस वाले कंपोनेंट में आपको जे एंड के का पार्ट भी पढ़ना है, जो भी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हुए हैं या फिर जो बेसिक चीजें उसमें इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड इवेंट्स, उसको आपको पढ़ना है, तो वो आपको मैं करवा दूंगा। और बाकी मेहनत आप लोगों के ऊपर होगी। ये खास तौर पे वीडियोस उन, उन बच्चों के लिए है जो बच्चे आ, बहुत टाइम बाद तैयारी करने जा रहे हैं, जो पढ़ाई से काफ़ी टाइम से अलग थे, जिनको नहीं आइडिया। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो पाँच साल से हमारे साथ जुड़े हैं, जिनको पता है ए टू जेड कैसे करना है, और वो बिना पढ़े भी इस पेपर में बैठेंगे तो बहुत अच्छा करके आ जाएंगे। लेकिन ये स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको बिल्कुल स्क्रैच से शुरू करना है, तो कोई इशू नहीं है। आप लोग ये मत सोचिएगा कि आप लोगों कोचिंग जाएंगे तो ही आपकी सिलेक्शन होगी। आप लोगों को उस लेवल पे हम लोग पहुंचा देंगे कि आप लोग मेहनत से सिलेक्शन ले सको। बट हमें आपके एंड से जो एफर्ट चाहिए वो हंड्रेड परसेंट चाहिए ही चाहिए, उसके बाद ही कोई बात बनेगी। तो आज के लिए फिर इतना काफी है। एक्सपेक्टेड सिलेबस मैंने आपको बता दिया, यही सेक्शंस होने वाली हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो सकता है चेंज होकर एक सौ दस के सौ की जगह एक सौ बीस कर दे, क्योंकि Jkssb इसको चेंज कर रहा है। और Age Criteria भी आपका एक्सपेक्टेड है कि आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाए इसमें भी अठारह से अट्ठाईस है, तो जैसे JKPSI में मिली थी, हम कोशिश करेंगे कि इसमें भी आप लोगों की रिक्वेस्ट जो है यहाँ तक पहुंचा दी जाए। तो अगर दो से चार साल की एज रिलैक्सेशन यहाँ पे भी मिलती है तो बहुत सारे बच्चे जो ओवर एज की कगार पे हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो जिन बच्चों का सपना है यूनिफॉर्म पहनने का, आप लोगों के लिए इतना काफ़ी है। बाकी अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, Triple s ऐप को डाउनलोड कर सकते हो आप लोग प्ले स्टोर से, वहां पे आपको मिल जाएगी। स्टार्टिंग के हंड्रेड बच्चों के लिए फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है। टोटल कोर्स की फीस नाइन नाइनटी नाइन है, जो आपको पाँच सौ रुपये में पूरा कोर्स, यानी कि video lectures, test series, notes, PDF lectures, doubt clearing classes, सारी चीजें आपको जो है इसमें अवेलेबल करवा दी जाएंगी हमारी टीम के द्वारा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल करके उसको पूछ भी सकते हैं। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। एक दो दिन मैं थोड़ा सा बिजी हूं, फिर हम लोग इस पे आएंगे, पूरा डिटेल में क्लासेस करवाएंगे। आप लोग निश्चिंत होके अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं जल्दी, अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care, all the very best.